नमस्कार दोस्तों, कार म्यूजिकम में आपका हार्देक्स त्वागत है, मैं प्रीट दुवे, आज आपके साथ सेयर करने वाला हूँ, एक प्रोडेक्ट की अन्बॉक्सिंग, तो गैस हमारे चैनल पे काफी दिन के बाद ये अन्बॉक्सिंग का जो प्रोग्राम है, वो के इंबॉक्सिंग करते हैं, और बताते हैं उसके बारे में आज का प्रोडेक्ट है डबेल देश्टेडियो एंड़ोट विद गॉरियला टक्श, जो टक्श की क्वालिटी है क्यापसिटिव है, लेकिन गॉरिबला है, गॉरिला का जो ग्लास होता है, वो काफी हबी होता ह मेरे 200 प्रोडेक्ट की अन्बॉक्सिंग बाला जो एक playlist है वो जरूर देखे आप क्योंकि उसमें 110% आपको आपके according stereo मिल जाएगा All car stereo है उसमें 200 car stereo की unboxing और testing की है तो please उस playlist को आप डिसकर सर में जाएए और निकाल के देखिए बाकी कुछ प्लेलिस्ट में आपने आई बिटन पे भी चला रहा हूं तो गो भी आप देख सकते हैं और गाइस अगर आपको ये चैनल थोड़ा सा भी अच्छा लगता तो प्लीज वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए तो चलिए आज के प्रोडेक्ट के अंबोक्सिंग शुरू करते हैं तो गाइस ये है वो 7 इंच एंडोइड इस्टीडियो जिसकी अंबोक्सिंग मैं आज कर रहा हूं आपके सामने इसमें अगर हम बाइरिंग की बात करें तो इसमें एक GPS एंटीना और मैन जो कपलर होता है जिसमें आपका speaker का output और मैन power supply रहता है वो आपको मिलने वाला है साथी साथ इसमें आपको aux cable के लिए connector और USB के लिए connector मिलने वाला है क्योंकि इसके front पे USB के connection के लिए आपको कोई भी slot नहीं मिलेगा और subwoofer output के लिए भी इसमें जो yellow color के नीचे buyer kit दी गई है ये अगर आप connect करेंगे तब भी ही आपका subwoofer काम करेगा रेवस parking camera का भी proper slot है उसमें भी जो socket लगता है वो आपको इस stereo के साथ बिलकुल free मिलने वाला है आपको बात करते हैं तो 65 वाट इसका maximum output होता है और रेवस parking camera काम करता है 15GB RAM 16GB internal memory होती है gorilla glass का जो touch होता है वो gorilla glass का होता है जिससे कि आपको proper smooth touch का लुट्व मिले means कुल मिला के ये studio है जवरदस्त और अगर बात करें तो ये made in china है और पहले ही हमारे पास ये stock में आ चुका था पर unboxing में नहीं कर पाया और इस product की आज unboxing में करके दिखा देता हूँ आपको आगे आपको इस channel पर इसकी testing भी मिल जाएगी तो चलिए देखते हैं studio का look कैसा लग रहा है, screen का size कैसा लग रहा है आप unboxing से I think अंदाजा लगा सकते हैं कि इसका जो packing है जो इसकी quality है वो आप इसकी packing के साबसे भी अंदाज लगा सकते हैं तो देखिए studio आपका बाहर आचुका है, ये देखिए guys इसमें क्या है एक polythen मैं निकाल देता हूँ जिसे कि आपको screen का view है वो थोड़ा सा दिख जाए और जो इसका side में keep it होते हैं जो full touch होते हैं आप उसको देखिए आप हाइट वाइट जो देख रहे हैं इन पे अगर आप बिल्कुल ज़रा सा हलका सा touch करेंगे तो 110% ये आपको response करेंगे ये देखिए तो इसका जो layer है म side की fit है ये देखिए कई semi touch stereo में ये आता है लेकिन ये full touch है इसमें side में आप पूरा volume control कर सकते हो power on off, mic, reset ये सारे feature आपको मिल जाएंगे तो guys ये Chinese stereo था और कैसा लगा वीडियो प्लीज आप पताईए और अगर कुछ चानकारी आपको चाही तो प्लीज कमेंट करिए and thank you very much for watching my video